तो चलिए देश हमारा की शुरुवात करते हैं कि बड़ी खबर के साथ सिक्षा विभाग से जोड़ी बड़ी खबर इस वक्त आ रही है जहां पर 2 अगस्त से खोले जाएंगे प्रदेश में स्कूल इस वक्त यह बड़ी खबर स्कूलों को खोलने को लेकर बड़ा फैसला ल जाएंगे एक से बारवी तक के स्कूलों को खोला जाएगा चुले फिलाल इस खबर पर जानकारे देने के लिए जी वीडिया समधाता लली जुड रहे हैं लली देखिए काफी लंबे इंतजार के बाद आखिरकार प्रदेश में दो अगस्त से स्कूल खोले जाएंगे क्य लैनियट किया जाएंगे नियुकर तो पहले चरण में जहां सक्षा 9 से बारवी तक के स्कूलों को खोला गया था तो वहीं दूसरे चरण में कछा 6 से लख्य आठ भी तकै स्कूलों को खोला गया था लेकिन एक बार पिर से प्रकोप बढ़ा था और दो मेने बाद यी सबसे बड़ा सवाल को तीसरी लहर को लेकर हम पहले से चिंते थे और बच्चों को लेकर यह सवाल है तो कैसे मैनेज किया जाएगा सरकार ने क्या सोचा है मैं इस सवाल का जवाब दूँगा लेकिन शिक्षा मंत्री गोविन सिंग दोटा सरफ पहस्वारता के लिए मेडिया के सामने पौशने वाले हैं और मैं चाहूंगा कि शिंग्वे जंता उऩी को शुने कि किस प्रकार से जो आज कंट्ठा लिया गया है कि अन्यविन कभी अब मियम ही भरती होगी लेकिन अब नियमीद भर्ती की जाएगी तो वही इसकोलों के खोलने के लेकर भी आज के जो प्रस्ताव रखा गया था उसमें सभी मंत्रियों के ओर से यह सुझाव दिए कि क्योंना है एक बार इसकोलों को पूरा खोल दिया जाएगी बिल्कुल सही आपने काला लिद धन्यवाद इसमर्दमाम जानकारी के लिए सरकार का यह बड़ा फैसला और कुल मिला कर यह है कि सरकार ने दो बड़े फैसला लिया है जिन्वें सबसे पहले तो एक स्कोलों को खोलने को लिकर लिया गया है और सिक्षा विवा की तरफ से यह बैठे तो उनको लेकर यह बड़ी खबर है कि अब फिलहाल नियमित की जाएंगे भरतियां जो सम्विदा पर निकाली गई थी एक तरफ यह बड़ी खबर इसमक तारिकी एक से लेके बारवे तके स्कोलों को खोलने को लेकर सरकार ने फैसला ले लिया है और सरकार ने साफ खानिया बरती हैं वो सारी चीजे बिल्कुल साफ करते दिखाए देंगे जिसके आधार पर स्कूल संचाले को खोलेंगे